हेलो भैया जी की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले की सेकंड वीडियो कवर करेंगे। अगर इससे पहले आपने जो हमारी फर्स्ट वीडियो बन चुकी है उसमें हम उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले का पार्ट फर्स्ट हम कवर करा चुके हैं, वो वीडियो ज़रूर देख लें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अभी हम बात करेंगे देवी पाटन मेला। देवी पाटन मेला कहाँ पर है ये? यह बलरामपुर उत्तर प्रदेश के अंदर है, क्योंकि हम यहाँ पर उत्तर प्रदेश के प्रमुख मेले के बारे में डिस्कस करेंगे, चर्चा कर रहे हैं हम। तो देवी पाटन मेला जो कि बलरामपुर में है, पाटेश्वरी देवी की पूजा अर्चना हेतु इस मेले का आयोजन किया जाता है। तो इस मेले का आयोजन किस लिए किया जाता है? पाटेश्वरी देवी की पूजा अर्चना हेतु इस मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट मेले की बात करेंगे यहाँ पर हम, सैयद सालार मेला। ये सैयद सालार मेला जो कि बहराइच में लगता है, यह मेला सैयद सालार मेला मसूद गाजी के उर्स पर इस मेले का आयोजन किया जाता है। किसके उर्स पर यह मेले का आयोजन किया जाता है? सैयद सालार मसूद गाजी के उर्स पर इस मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट मेले का यहाँ पर बात करते हैं हम, बसंत का नौचंदी मेला जो कि लखनऊ में लगता है। लखनऊ में हजरत शाह मीना की दरगाह पर उनके उर्स के अवसर पर इस मेले का आयोजन किया जाता है। लखनऊ में यह मेला लगता है, हजरत शाह मीना की दरगाह पर यह मेला लगता है जो कि लखनऊ में लगता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं फोर्थ, नकटैया मेला। नककटैया मेला जो कि चेतगंज वाराणसी में यह मेला लगता है। कहाँ पर लगता है ये? चेतगंज वाराणसी के अंदर यह मेला लगता है। इस मेले का आयोजन हिंदू धर्म के वैष्णव मातावलंबियों द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट मेले की बात करते हैं यहाँ पर हरिदास जयंती मेला। हरिदास जयंती मेला कहाँ पर लगता है? ये वृंदावन में लगता है हरिदास जयंती मेला, जिसमें संगीत के महान गुरु स्वामी हरिदास के जन्म दिवस के अवसर पर इस मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें सभी धर्मों के लोग एकत्रित होते हैं। इसमें भक्ति रस से सराबोर संगीत की अद्भुत झलक देखने को मिलती है। नेक्स्ट मेले की बात करेंगे यहाँ पर हम, शाकंभरी मेला जो कि सहारनपुर में लगता है। शाकंभरी मेला सहारनपुर में लगता है। ये नवरात्रि के दिनों में शाकंभरी देवी के मंदिर में देवी पूजा अर्चना के उद्देश्य से इस मेले का आयोजन किया जाता है। ये आपको याद रखना है, शाकंभरी मेला सहारनपुर में लगता है।
अगले नेक्स्ट मेले की बात करते हैं हम, प्रदर्शनी मेला जो कि अलीगढ़ में लगता है। एग्जाम के अंदर ये भी पूछ सकते हैं जो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ। प्रदर्शनी मेला कहाँ पर लगता है? अलीगढ़ के अंदर लगता है। इस टाइप से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो इस मेले का आयोजन जनवरी फरवरी मास में किया जाता है। एग्जाम के अंदर ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जो अलीगढ़ के अंदर लगने वाला प्रदर्शनी मेला किस माह में लगता है, तो ये जनवरी फरवरी मास या फरवरी माह में लगता है, जिसमें किसानों व उद्योगों से संबंधित वस्तुओं का प्रदर्शन किया जाता है। इस मेले के अंदर किसानों और उद्योगों के से जो भी संबंधित वस्तुएं होती है उसकी प्रदर्शनी की जाती है। ये आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं हम, नेक्स्ट मेला हमारा आएगा यहाँ पर शहीद मेला। तो शहीद मेले की बात करेंगे जो कि हापुड़ गाजियाबाद के अंदर लगता है। याद रखना है आपको, हापुड़ गाजियाबाद के अंदर यह मेला लगता है, जिसका उद्देश्य होता है हापुड़ गाजियाबाद में लगने वाला मेला शहीद मेला। इस मेले में शहीद मेले का प्रतिवर्ष आयोजन किया जाता है। गाजियाबाद के अंदर किया जाता है इसका आयोजन, जो कि यह मेला 10 मई से प्रारंभ होकर 5 जून तक चलता है। गाजियाबाद के अंदर लगने वाला यह मेला 10 मई से स्टार्ट होता है और 5 जून तक चलता है। नेक्स्ट मेले की बात करते हैं हम, श्रृंगीरामपुर का मेला। श्रृंगीरामपुर का मेला जो कि फर्रुखाबाद में लगता है। फर्रुखा फर्रुखाबाद जिले में गंगा के दक्षिणी तट पर स्थित श्री श्रृंगी ऋषि के मंदिर में कार्तिक पूर्णिमा तथा दशहरे को मेले का आयोजन किया जाता है। श्रृंगी ऋषि के मंदिर में कार्तिक पूर्णिमा तथा दशहरे को मेले का आयोजन किया जाता है। ये फर्रुखाबाद के अंदर यह मेला लगता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट बात करेंगे पद्मावती सती मंदिर में लगने वाला मेला। कहां पर लगता है ये मेला? कन्नौज के अंदर यह मेला लगता है। कन्नौज से पांच किलोमीटर की दूरी पर दक्षिण पश्चिम दिशा में देवरिया ताल के पूर्वी तट पर स्थित पद्मावती सती मंदिर में प्रतिवर्ष श्रावण मास में एक मेले का आयोजन किया जाता है, जिसे हम पद्मावती सती मंदिर में लगने वाला मेले के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं हम। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हमने 10 मेले कवर किए। इससे पहले 10 मेले हम कवर कर चुके हैं। हमारी पिछली वीडियो आपने अगर नहीं देखी, उसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से जाकर के आप उसको देख सकते हैं। और आई के बटन पर भी यहाँ पर हमने इसको दे दिया है, यहाँ से आप उसको देख सकते हैं।
एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मेले और जितने भी मैं UP GK के वीडियोस कवर करा रहा हूँ एग्ज़ाम के अंदर बहुत से क्वेश्चन आने की संभावनाएं हैं। जितने भी क्वेश्चन मैं यहाँ पर कवर करा रहा हूँ most of the questions exam के अंदर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हम बात करते हैं, हमारी वीडियो ट्यूसडे में, वेडनेसडे और सैटरडे में पब्लिश होती है सुबह चार बजे। UP GK की हमारी सीरीज चल रही है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर कवर कराए जाते हैं। पूरी UP GK हम यहाँ पर कवर कराएंगे। भैया जी के इस चैनल पर हम शॉर्ट्स वीडियो में गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशंस लेकर आते हैं। डेली नोटिफिकेशन आते हैं गवर्नमेंट जॉब के। आपकी जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसके अनुसार आप शॉर्ट्स वीडियो का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकते हैं। जो भी आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, आपको किसी भी वेबसाइट पर जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारे इसी चैनल पर आपको शॉर्ट्स के तौर पर गवर्नमेंट जॉब के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। हमारी इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सभी फ्रेंड्स के पास हमारी वीडियोस को शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching, keep learning.